बिस्मिल्ला रह्मान रहीम असलाम लेकूम डियर स्टुडेंट्स आई होब आर फाइन टूडे वी आर गोईंग टू चैप्टर नमबर थ्री जी लक्षरवान में हमने चैप्टर नमबर थ्री के कुछ टॉपिक्स को जो था वो डिटेल के साथ देखा था आज हम जो है वो नेक्स टॉपिक्स जो होंगे उनको देखेंगे उनको डिस्कस करेंगे लेकेन नेक्स टॉपिक्स को हम डिटेल से डिस्कस करने से पहले आज की अच्छी बाद जो हो सीखेंगे नबी करेम sallallahu alu' devil sallam नेरिशा फ्रमाया तुम में से अच्छा वो है जिसका इखलाक अच्छा है तो हमें दोस्तों के साथ क्या है अच्छे इखलाक से पेश आना चाहिए चाहे कोई गरीब है चाहे अमीर है चाहे कोई बड़ा है चाहे कोई छोटा है हमें सब के साथ एक जैसा ही रवएया रखना चाहिए तो अब हम अपने टॉपिक्स की तरफ आते हैं जी अज्ग लेक्चर वण में हमने देखा था Computer Networking नेटवर्किंग हमने देखा था के Computer Network क्या होता है फिर हमने Computer Network की टाइप से देखी थे हमने देखा था कि computer network के two types हैं यहाँ पर जो दी गएंगे लैन local area network और van wide area network उसके पास हमने internet को देखा था इंटरनेट के बारे में देखा था internet क्या होता है फिर हमने देखा था कि why do we use internet हम internet को क्यों इस्तमाल करते हैं हमने internet के uses देखे थे तकरीब में एट internet के जो जो uses थे उनको हमने बिसकस कर गया था आज जो है हम next topic जो है हमारा वो है world wide web world का मतलत है दुनिया वाइड वसी वेब वेब कहते हैं जाल को अब ये world wide web का बनेगा मतलब दुनिया बर में फैला हुआ computers और internet का जाल दुनिया बर में फैला हुआ computers और internet का जाल उसको कहते है world wide web world wide web जो होता है ये तकरिवर पांच पचास हजार से ज्यारा website पर जो होता है वो मुच्टमिल होता है internet के उपर ज्याता जो website होती है वो documents पर मुच्टमिल होती है जनी तो वो दस्तावेश पर मुच्टमिल होती है तकरिवर हर organization, business organization, government departments, colleges, junior states सबने क्या है अपने अपनी वेबसाइट जो है वो बनाई हुए होती है वेबसाइट जो होती है वो एक page की भी हो सकती है और hundred pages की भी हो सकती है internet के जरी हम किसी भी website को जो हो open कर सकते हैं जिसकी हमें जूरूरत होगी अब वेबसाइट जो होती है जो sorry organization जो डिपार्टमेंट जो होते हैं वो क्यों वेबसाइट बनाते हैं ताके वो अपनी जो है गैल प्रोड़क्ट्स जो है उनको उनकी advertisement जो है हो advertisement कर सके इसलिए वो website को बनाते हैं website के उपर उनकी अपने प्रोड़क्ट्स के बारे में डिटेल जो होती है वो दीवी होती है internet के जरी हम कोई भी website जो होती है उसको खोल सकते है suppose हमने CNN जो है ये the world largest news agency जनी दुनिया के सबसे बड़ी news agency है इसकी website को हमने खोलना है ताकि हम news के बारे में जो है जान सके तो इसकी website को खोलने के लिए हमें क्या होना चाहिए सबसे पहले website का पता होना चाहिए हमें इसकी website का पता होना चाहिए हर वेबसाइट जो होती है उसका अपना अड्रेस होता है और अपना नेम होता है यानि हर वेबसाइट का नेम भी अलाग होता है दूसरी वेबसाइट से और अड्रेस भी जो होता है वो अलाग होता है हम भी अपनी वेबसाइट जो है वो बना सकते हैं उसके उपर अपने बारे में कोई डिटेल जो है वो अगर हमारी कोई प्रोडेक्ट है उसके बारे में उसके उपर वेबसाइट के डिटेल दे सकते हैं ताके और हमारी जो वेबसाइट होगी वो दुनिया बार में कहीं से भी देखी जा सकेगी अगर किसी को हमारी वेबसाइट का जो है वो अड्रेस मालूम होगा तो बिल्कुल इसी तरह अगर हमारे किसी घर में किसी ने आना है तो हमारे घर का अड्रेस अगर किसी को पता होगा तो तब ही वो हमारे घर में आ सकेगा कहीं से कोई हमारे घर आ सकता है अगर उसको हमारे घर का अड्रेस बता होगा तो बिल्कु यह इसी तरह है यहां कुछ अड्रेस दिये हुएं डिफरेंट वेब साइट्स के जो ज्यादा विजट की जाती है जैसा के www.cnn.com www.aymazon.com www.download.com यह मुफ्ली वेबसाइट्स के नेमज नहीं आएँ आपर अब वेबसाइट हम बनाते है क्यों है वेबसाइट जो होती है वो डाकॉमेंट्स का क्या हता है वाट इस अ वेबसाइट होती है वेबसाइट जो हती है वो डाकॉमेंट्स यानि दस्तावेज का कम्बिनेशन होता है यानि वो डाकॉमेंट्स पर जो होती है वो मिस्तिमिल होता है इसके अंदर मुझ्लिफ डाकॉमेंट्स होते हैं जो डाकॉमेंट्स होते हैं वेब साइट के अंदर वेब साइट के अंदर उनको कहा जाता है web pages. उनको क्या का जाता है? website के अंदर जो document होते हैं उनको का जाता है web pages. website जो होती है वो different companies की तरफ से अपनी चीजों की advertisement के लिए जो है वो बनाए जाती है उनके उपर उनकी products के जो होती है advertisement की होती है और उसके products के बारे में detail जो होती है वो website के उपर device होती है हम किसी भी website को open करेंगे अगर हमने suppose किसी product के बारे में जाना हम कोई product लेना चाहते है तो हम क्या गरें उनकी website खोलेंगे वहाँ से उनके बारे में देखेंगे तो हमें वहाँ से पता चल जाएगा कि यह किस तरह किस तरह की product है उसकी details जानी तुमाम आज होगी उसकी website पर दिवी होगी उसके बाद home page home page क्या होता है यह website का पहला page होता है और भी बहुत सार पेज होते हैं website जो होते हैं एक page पर भी हो सकती है 100 pages पर भी हो सकती है जैकर जो first page होता है उसको कहते है home page अब हमने अगर किसी दूसरे page पर जाना है तो हम home page से उस page पर click करेंगे तो हम वहाँ पर पहुंच जाएंगे जिस page कोई बारे में हमें interest होगा बिल्क इसी तरह अगर हमने घर में दाखिल होना तो हम main gate खोलेंगे तो हम घर के अंदर जितने वी room में जिस room में जाना चाहें हम जा सकते हैं फिर है what can we find on a website हम website के उपर क्या जो है वो तलाश कर सकते हैं website के उपर हम जो है वो text भी available होता है graphics भी sound videos कुछ भी जो होता है वो हो सकता है यह website पर depend करता है कि वो website जो है किस अधारे की है जिस वो department से related होगी अगर किसी college की है तो जारी से बात वो college से related होगी अगर किसी news agency की website है तो जारी बात उस website के उपर news के बारे में ही details होगी इस तरह कोई videos की बारे में है तो वहाँ पर videos ही दी हुए होगी तो इस तरह यह depends कर बिल्कुल इसी तरह अगर हम किसी market में shop पर जाते हैं तो वहाँ पे कोई shop जो है shoes की shop है तो हम जब वहाँ पर जाएंगे तो जारी बात है shoes की shop पर जो होगा वो shoes ही होगी अगर bag की shop पर जाएंगे तो वहाँ पर bags ही होंगी तो इसी तर ये website होती है जी requirement to open a website किसी भी website को open करने के लिए हमें कुछ चीज़ों की जरूरत होती है सबसे पहले हमारे पास जो होना चाहिए वो number one पे है internet connection जानि internet connection number two पे है web browsing software और number three पे है website address जानि ये तीन चीज़ें जो है हमारे पास होने चाहिए फिर जो है हम website को open किसी भी website को open कर सकते है सबसे पहले देखता है हमने internet connection जब तक हमारे पास internet connection नहीं होगा हमारा जो computer है वो internet के साथ connect नहीं होगा हम कोई भी website open नहीं कर सकते number two फिर हमारे पास computer के अंदर web browsing software भी होना चाहिए web browsing software होगा तो हम इसकी मदद से वो कोई भी website को open कर सकेंगे यह कोई भी website को open करने के लिए यह software कल होना लाज़ी है उसके बाद है नमबर तरी पे website address और URL जन्य वेब site address जो होता है उसको कहा जाता है URL URL का मतबब होता है uniform resource locator uniform resource locator अब हमारे पास जब जिसकी भी हमने कोई अदारे की या किसी कॉलर या यूनिवस्टी की website जो हो open करनी है तो हमें उस website का address भी मालूम होना चाहिए suppose हमने अपना result जो हो देखना है तो हमें किसी यूनिवस्टी से हमने अपना result देखना है जी तो हमारे यहां तक जो था वो complete हो गया आज हमने देखा है कि World Wide Web जानी www क्या मतलब होता है उसके पास हमने देखा website क्या होती है homepage क्या होता है हम website को क्यों इस्तमाल करते हैं एक website को open कलने के लिए हमारे पास क्या requirements जो एक website को खोलने के लिए कौन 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 से requirements होती है जिनको हमने पूरा करना होता है जी पेज नमबर 32 तक हमने तक पेज नमबर 32 के हाफ तक हमने आज complete कर लिया आज इस से related जो question हम उनको देखते है lecture 1 में हमने जी किया था question number 1 why do we make a network question number 2 भी हमने कर लिया था what do you know about internet ये पेज नमबर 29 के उपर है और question number 3 का लिया था why do we use internet write any five purposes question number 3 का जो answer वो pay number 29 के उपर दिया हुआ है जानि question number 1 का जो answer है वो pay number 28 पे question number 2 का जो answer है वो pay number 29 पे और question number 3 का जो answer वो भी pay number 29 से 30 तक है ये तीन question हमने collection number 1 में किये था आज हमने जो topics पढ़े हैं उसे related question number 4 है write a note on world wide web ये 4 question है जो आज हमने करना है world wide web के बारे में हमने अभी पढ़ा है ये पूरा question जो है यहां से start हो रहा है question number 4 का answer यहां से start हो रहा है page number 30 page number 30 30 30 से start हो ये 31 पर जो है वो ये यहां देखें यहां पर ये पे खतम हो जाता है question number 4 का answer जो है यहां पर खतम हो जाता है ठीक है अब हम जो करेंगे वो है हमारा question number 5 भी इसी से related है what is a website website के बारे में हमने अभी पढ़ा है ये भी page number 31 पे देखें what is a website question number 5 का answer ठीक है कौन सा question number 5 4 का भी हो गया और 5 का भी हो गया आज इस lecture के अंदर आप देखते हैं कोई और जो हो इस से related जो हमने डिटिंग की है question number 6 what type of things we can find on a website website के उपर हम कौन सी चीज़े जो है किस तरह की चीज़ें हम तलाश कर सकते हैं question number 6 भी 31 के उपर ये short question है 5 भी short था और 6 भी यहां से start हो रहा है what can we find on a website यहां से start हो रहा है answer 6 का ये देख मैंने 6 right कर दिया है ये कौन सा था 5 का और ये 6 का यहां से यहां था ये short question का answer है ये complete हो गया ठीक है page number कौन सा था 31 यानि page number 31 पे है 5 का भी page number 31 पे answer है और question number 6 का जो answer है वो भी page number 31 पे ही है उसके पार question number 7 है write the names of the requirements for opening a website just name write करने है ये भी page number 31 पे ही है ये भी short question है page number 31 page number 31 के उपर देखें ये देखें requirements to open a website यहां पे ये 3 names जो है वो दिये गए हैं ये कौन सा question है हमारा 7 कौन सा है 7 जी फर्स जो है वो है internet connection web browsing software और 3 है website address जानि ये 3 names जो है वो दिये गए हैं 7 question हो गए हाज हमारे 2 lectures के अंदर complete अब देखते हैं अगर कोई और भी जो है वो हमारा no अब next है explain the email in your onwards ये next topic जो हम third lecture में करेंगे तो तब ये question जो हम उसी के साथ करेंगे तो आप